City live media के कार्यक्रम हमारा सपना सीबीएसई टॉपर हो सहारनपुर अपना में एक बार फिर आप लोगों का स्वागत है। और इस कार्यक्रम में आज जो हम बात करेंगे वो हिंदी सब्जेक्ट की बात करेंगे और हिंदी सब्जेक्ट में जो आज हमारे साथ एक्सपर्ट हैं वो ज्ञान कलश स्कूल की संतोष सैनी जी हैं। संतोष सैनी जी आज आपको बताएँगे कि किस प्रकार आप लोग जो है हिंदी में अधिक से अधिक अंक ला सकते हैं।
City LIVE MEDIA के हमारा सपना सीबी सीबीएसई टॉपर हो सहारनपुर अपना, है ना। नमस्कार, मैं संतोष, श्रीमती संतोष सैनी, ज्ञान कलश इंटरनेशनल स्कूल की अध्यापिका, जो कि मैं अपने 35 वर्षों के अनुभवों के आधार पर आज आपके सामने कुछ अपने विचारों को व्यक्त करूंगी, ठीक है ना। बच्चों के अच्छे अंक आएँ, इससे संबंधित आज जो बच्चों के अंग्रेजी माध्यम स्कूल के बच्चों का हिंदी की ओर रुझान कम होता जा रहा है, जो मैं देखती हूँ, है ना, मैं चाहती हूँ कि उनका बच्चों में रुझान रहे, जबकि सीबीएसई बोर्ड ने आज ऐसा पाठ्यक्रम कर दिया है कि जिसमें हम अच्छे अंकों से उत्तीर्ण हो सकते हैं बच्चे। लेकिन बच्चों की आज मैं देखती हूँ कि हिंदी में रुझान कम है, लेकिन हिंदी में रुझान के लिए ऐसा कुछ मुश्किल नहीं है कि वो कर नहीं सकते हैं। विशेष रूप से मैं कक्षाओं में भी बताती हूँ कि बच्चों को किस प्रकार से व्याकरण को किया जाए। व्याकरण को करने के लिए बच्चों को उसके टिप्स के बारे में जानकारी ज़रूरी होनी चाहिए। उनको अच्छी प्रकार से व्याकरण के टिप्स के बारे में पता हो और विशेष रूप से व्याकरण का काम करते हुए अशुद्धियों की ओर विशेष ध्यान दें, अशुद्धि संशोधन की ओर विशेष रूप से ध्यान दें, क्योंकि उसमें बोर्ड के अकॉर्डिंग यानी बोर्ड के नियमानुसार अगर आपके कुछ भी अशुद्ध शब्द है तो उसमें नंबर कटने की उम्मीद होती है। तो ऐसा ना करें कि उसमें हमारे मार्क्स जो हैं वो कटें। विशेष रूप से व्याकरण की ओर विशेष रूप से ध्यान दें, विशेष रूप से व्याकरण के जो कंसेप्ट्स हैं उसको क्लियर करने की कोशिश करें। तो कुछ भी ऐसा मुश्किल नहीं है कि वो बच्चे नहीं कर सकते हैं। इसी तरह से जो भी सीबीएसई बोर्ड में जो हमारी ये जो एनसीईआरटी की जो बुक्स हैं उसमें जितने भी पाठ हैं उन पाठों के अच्छी प्रकार से उनको पढ़ें, रीडिंग करें उसकी और उसकी समरी, उसका प्रतिपाद्य जानने का प्रयास करें, ताकि बच्चों को अगर पूरे चैप्टर की कंसेप्ट क्लियर होगी तो अच्छी प्रकार से मार्क्स ले सकते हैं। कोई भी प्रश्न अगर किसी भी रूप में आए तो उसके उत्तर देने में उनको किसी भी प्रकार की कोई भी कठिनाई नहीं हो सकती है। आई समझ? इसी प्रकार से काव्यखंड है तो काव्यखंड में भी कविताओं की प्रतिपाद्य, कविताओं के पद्यों की पूरी जानकारी, कौन-कौन से उसमें व्याकरण से संबंधित रस, अलंकार, जो भी समास, कोई भी ऐसा शब्दों के बारे में जानकारी हो उसकी भी अच्छी प्रकार से हर कविताओं के बारे में जानेंगे तो बच्चे अच्छे मार्क्स ले सकते हैं। अब जैसे हमारा ये लेखन कार्य होता है उसमें हमें निबंध, निबंध को कोशिश करें बच्चे अच्छे अंक लाने के लिए जो संकेत दिए गए हैं उन संकेतों का पूरी प्रकार से विस्तार के साथ वर्णन करते हुए उन संकेतों को समझते हुए निबंध करें। जो पत्र होते हैं पत्र में भी उनके फॉर्मेट वगैरह को अच्छी प्रकार से जानें, जो पत्र दिया जाए उसके फॉर्मेट को अच्छी प्रकार से समझेंगे तो क्या है, बच्चे अच्छे मार्क्स ले सकते हैं। किस प्रकार से औपचारिक पत्र, अनौपचारिक पत्र है, उनके फॉर्मेट के बारे में अच्छी प्रकार से जानेंगे कैसे लिखना है, तो कोई भी अगर आपको एग्ज़ाम में प्रश्न आ जाता है तो उसको करने में किसी को कोई भी परेशानी नहीं हो सकती है। अपठित बोध में भी इसी प्रकार से जो अपठित बोध आता है उसको ध्यानपूर्वक पहले प्रश्न को पढ़ें, फिर उसके बाद पैराग्राफ को पढ़ते हुए प्रश्नों के उत्तर देंगे, तो अपठित बोध के भी प्रश्नों को करने में बच्चों को किसी भी प्रकार की कोई परेशानी नहीं हो सकती। ऐसा कुछ भी मुश्किल नहीं है कि कोई बच्चा कर नहीं सकता। ध्यानपूर्वक ध्यान से पढ़ेंगे, जो भी आपको प्रश्न करने से पहले ध्यानपूर्वक पढ़ना, जो नियम दिए हुए हैं उनको जानेंगे तो अच्छे अंक हमेशा अवश्य ही बच्चे ला सकते हैं। मेरा कहने का यही अभिप्राय है कि बच्चे ध्यानपूर्वक, कोई ऐसा हिंदी ऐसा विषय नहीं है कि जो बच्चे नहीं कर सकते, उसको ध्यानपूर्वक पढ़ेंगे तो वो बच्चे अच्छे मार्क्स जो है वो ले सकते हैं।